Hello friends, press the subscribe button and hit the bell icon for more such easy videos.
Hello friends, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले वायरस का स्ट्रक्चर। ये वीडियो पूरा हिंदी में होगा। VIRUSES एसेलुलर होते हैं, मतलब इनका कोई सेल स्ट्रक्चर नहीं होता। VIRUSES हाईली इन्फेक्शियस है, मतलब एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत तेज़ी से फैलते हैं। अगर आप छींकते भी हैं, अगर वायरल इन्फेक्शन है तो वो भी स्प्रेड हो सकता है। VIRUSES को आप थ्रेशोल्ड ऑन द लाइफ कहते हो, मतलब VIRUSES ना तो जीवित हैं ना मृत हैं। अगर वायरस किसी के शरीर के अंदर है तो आप कह सकते हो जिंदा है, क्योंकि वो मल्टीप्लिकेशन करते हैं, लेकिन जैसे ही शरीर के बाहर आते हैं तो वो मर जाते हैं। VIRUSES की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी ये सेल क्यों नहीं कहलाते, क्योंकि ये ग्रो नहीं होते, ये खाना नहीं खाते, ये सांस नहीं लेते। VIRUSES जो है ऑब्लिगेट पैरासाइट है, मतलब इनका होस्ट जिसके अंदर ये अटैक करेंगे वो फिक्स होता है। अगर प्लांट का वायरस है तो सिर्फ वो प्लांट को ही अटैक करेगा, और एनिमल वायरस है तो सिर्फ वो एनिमल को ही अटैक करेगा। इसी के लिए जो VIRUSES होते हैं they are obligate parasite. Structure wise देखोगे तो बहुत सिंपल स्ट्रक्चर होता है, सिर्फ इनके पास एक न्यूक्लिक एसिड कोर होता है और उसके साइड में जो है प्रोटीन कोट जिसको हम कैप्सिड कहते हैं, और दोनों को साथ में न्यूक्लियो कैप्सिड कहा जाता है। VIRUSES के पास अपना खुद का जेनेटिक मटेरियल होता है, डीएनए या तो आरएनए। VIRUSES का साइज 10 नैनोमीटर से 2000 नैनोमीटर तक का होता है और ये होस्ट स्पेसिफिक है। होस्ट स्पेसिफिक मतलब ये, अगर बैक्टीरियोफाज है मान लीजिए तो सिर्फ बैक्टीरिया को ही अटैक करेगा, बैक्टीरिया के अलावा किसी को अटैक नहीं करेगा। अगर वो एचआईवी वायरस है तो सिर्फ ह्यूमंस को ही अटैक करेगा और किसी को अटैक नहीं करेगा। इसका मतलब VIRUSES अपने होस्ट के लिए बिल्कुल भी फिक्स होते हैं। कुछ साइंटिस्ट 1886 में एडोल्फ मेयर ने सबसे पहले टोबैको प्लांट की स्टडी की और उसमें बताया कि VIRUSES की वजह से मोज़ेक डिजीज होता है। 1892 में डीजे इवानोव्स्की ने कंफर्म किया कि एडोल्फ मेयर ने जो बातें कही कि VIRUSES जो है स्प्रेड होते हैं वो बिल्कुल सही था। और 1898 में एम डब्ल्यू बेजरिंक ने इसको एक नाम दिया, कहा कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम, मतलब एक ऐसा कंटेजियस वायरस का फ्लूइड है जो बहुत तेजी से एक दूसरे में फैलता है। 1935 में स्टैनली कोहेन पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने वायरस को क्रिस्टलाइन स्टेज में ऑब्टेन किया था। 1915 में टोर्ट नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया बैक्टीरियोफाज। ये वो वायरस है जो सिर्फ बैक्टीरिया को खाता है, और भी कौन सा बैक्टीरिया? ई कोलाई। अब आप सोच रहे हैं जब इसका नाम कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम था तो वायरस नाम दिया किसने? सो लॉजिकली जब आप समझेंगे तो जो नाम वायरस था it was given by a scientist जिसका नाम है लुइस पास्चर। लुइस पास्चर ने सबसे पहला जो है नाम दिया वायरस। और एक साइंटिस्ट जिसे हम बैक्टीरियोफाज कहते हैं, तो बैक्टीरियोफाज नाम भी तो किसी ने दिया होगा।
बैक्टीरियोफाज नाम जो है ये दिया गया था एक साइंटिस्ट फेलिक्स डे हेरिल ने। उन्होंने जब स्टडी किया तो स्टडी करने के दौरान ये समझ में आ गया कि ये ऐसा वायरस है जो सिर्फ ई कोलाई, एस्केरिशिया कोलाई को खाता है। सो याद रखिएगा, वायरस नाम देने वाले साइंटिस्ट का नाम है लुइस पास्चर। अलग-अलग टाइप के VIRUSES होते हैं, जैसे प्लांट वायरस, एनिमल वायरस या बैक्टीरियल वायरस। प्लांट वायरस मतलब ये सिर्फ प्लांट को ही अटैक करेंगे। इनका जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या तो double standard RNA. Helical shape के होते हैं, सिमेट्री इनकी हेलाइकल है, हेलिक्स की तरह। रॉड शेप होते हैं लंबे लंबे, जैसे tobacco mosaic virus. Tobacco mosaic virus को आप देख सकते हैं कि ये रॉड शेप स्ट्रक्चर का वायरस है जो सिर्फ प्लांट्स को ही अटैक करेगा। एनिमल वायरस सिर्फ एनिमल्स को अटैक करेंगे, इनके पास आरएनए और डीएनए दोनों जेनेटिक मटेरियल होता है। रेडियल सिमेट्री दिखाते हैं, मतलब कहीं से भी काट लो दो इक्वल पार्ट में हो जाएंगे। स्पेरिकल शेप के होते हैं। Example herpes, even HIV virus भी जो है वो एक तरह का होता है। बैक्टीरियल वायरस में इसी बैक्टीरियाज को अटैक करेंगे, बैक्टीरिया के अलावा किसी को अटैक नहीं करते। इनका जेनेटिक मटेरियल सिर्फ डीएनए होता है। टैडपोल शेप के होते हैं, टैडपोल मतलब मेंढक का बच्चा जैसा दिखता है, उसी तरीके से बैक्टीरियोफाज भी दिखते हैं। आप साइड में डायग्राम में टैडपोल देख सकते हैं। अगर प्लांट वायरस है तो क्या-क्या सिम्टम्स वो दिखाएगा? लोकल लेजन्स, छोटे-छोटे होल्स हो जाएंगे पत्तों में, क्लियरिंग ऑफ वेन्स, वेन्स गायब हो जाएंगे, मोज़ेक फॉर्मेशन, क्लोरोसिस होता है, पीलापन आ जाता है प्लांट में, लीफ में, उसके लीफ येलो पड़ जाते हैं। नेक्रोसिस, पत्तों पे छोटी-छोटी फोड़ियां आ जाती हैं या होल हो जाते हैं, उसे नेक्रोसिस कहते हैं। स्टंटिंग, छोटा हाइट का ग्रोथ, प्रीमैच्योर डिफोलिएशन, समय से पहले पत्ते गिर जाते हैं। अब कुछ एनिमल वायरस और उनसे डिजीजेस, जैसे राइनो वायरस है, इससे कॉमन कोल्ड होता है, मिक्सो वायरस से इन्फ्लुएंजा होता है, वेरियोला वायरस से स्मॉल पॉक्स होता है जिसे हम देवी जी कहते हैं, पैरामिक्सो वायरस से मम्प्स होता है, मॉर्बिली वायरस से मीजल्स होता है, पोलियो वायरस से पोलियोमाइलिटिस, हालांकि पोलियो बहुत कम हो चुका है, फ्लेवी वायरस से येलो फीवर होगा, H one N one virus से स्वाइन फ्लू होता है, स्वाइन फ्लू एक समय बहुत फैला हुआ था, सब लोग मुंह पे मास्क लगा के घूमते थे, और एच आई वी वायरस से एड्स होता है। एड्स की दवाई आज तक नहीं बन पाई है। देखते हैं आगे, थोड़ा सा स्टडी करते हैं। वायरस से छोटा कुछ है तो क्या है, तो हम कहते हैं वायरॉइड्स। वायरॉइड्स जो है छोटे इन्फेक्शियस पैथोजेंस हैं, छोटा स्टैंडर्ड सर्कुलर आरएनए उनका जेनेटिक मटेरियल है, कोई प्रोटीन कोट नहीं है। एटलीस्ट वायरस में तो प्रोटीन कोट था, कैप्सिड था, इनके में नहीं है। जो वायरॉइड्स हमने ढूंढा है वो है PSTV, potato spindle tuber viroid. मतलब पोटैटो का शेप अगर चेंज होता है किसी कारण से तो वायरॉइड ही होंगे। वायरॉइड नाम दिया थियोडर डाइनर ने 1971 में, और वायरॉइड सिर्फ प्लांट्स को अटैक करते हैं। अगर मान लीजिए आपने वायरॉइड इन्फेक्टेड प्लांट को खा भी लिया तो आपको कोई डैमेज होगा नहीं, क्योंकि ये होस्ट स्पेसिफिक हैं। कुकुम्बर हो गया, ऑरेंज हो गया, ये सब इन्फेक्टेड होते हैं किससे? वायरॉइड से। तो सवाल ये उठता है कि इस दुनिया में सबसे छोटा कौन है? क्या बैक्टीरिया छोटा है या वायरस छोटा है या उससे भी कोई छोटा है? तो हम कहते हैं सबसे छोटा कुछ है तो प्रायॉन्स है।
प्रायन सबसे छोटे होते हैं, मिसफोल्डेड रफ फॉर्म के नॉर्मल प्रोटीन्स होते हैं। ये ज़्यादा करके ब्रेन और नर्व्स को अटैक करते हैं। इनका कोई न्यूक्लिक एसिड डीएनए या आरएनए होता नहीं है। उससे बड़ा वायरॉइड है, वायरॉइड्स का आरएनए होता है जीनोम, और वायरॉइड से बड़ा कोई है तो वायरुसॉइड है जिसका आरएनए जीनोम है और हेल्पर वायरस की ज़रूरत पड़ता है इसे रिप्रोड्यूस करने के लिए, और कोई ट्रांसलेशन या प्रोटीन कोडिंग नहीं करते। वायरुसॉइड से बड़ा कोई है तो वह है VIRUSES, आरएनए और डीएनए जीनोम है। VIRUSES से बड़ा कोई है तो बैक्टीरिया जिसका डीएनए जीनोम है। सो सबसे बड़ा बैक्टीरिया, उससे छोटा वायरस, उससे छोटा वायरुसॉइड, उससे छोटा वायरॉइड और एकदम छोटा प्रायॉन्स। ये पूरा साइज है। उसके बाद में जो है यूकैरियोटिक सेल आ जाते हैं। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको VIRUSES समझ में आ गया होगा। वीडियो मैंने खास करके आपके लिए हिंदी में बनाई है। अगर आपको सब समझ में आ गया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक और सब्सक्राइब मुझे motivate करता है और ऐसे इजी वीडियोस बनाने के लिए। तब तक के लिए मैं Sunil sir, thank you very much.